एक तारीक एक नॉब्बर दोहजार खारा है इनरा जद्वारा दिनों से हम इसी गाड़ी में चोड़ खा गए थे तो थोड़ा दिफ्तर भाए इस बीच का दहा जो है आफिर दिनों से भठती है तो निराब कुछ ठीक हो गया है उसको हम आज बाहर करेंगे कल जो गढ़ा है कल जो गढ़ा है अरे वो नंदी उसको कल देखेंगे यही हमारी जीवन की यही एक फैली है क्यासी साल की उमर में अगर मेरा इसका परिवास नहों हमारी बेटी नहों तो हमसों समझते हैं साइट पुट्टे की मौत हमको बता पर जाए मेरी दो बीटिया अब कोई न कोई पहारा दे रही है उनके लोग के बच्चे भी पहारा देते हैं हमको कि अगर मगरें तन भी नियुक्त प्रादा है हाहां – हम खाम पूबटी लूबटी लुट है हाहा हां तो हमको फुक्त दे लूबटी मौत भी लूब देक्त प्रादें आज आज हमारी सेवाइं चल नहीं है और अच्छी नियत में अच्छी नियत में अच्छी विचार आते हैं आज हम पुर्दान मंत्री जी के बारे में बोल नहीं है कि कुछ बोल नहीं है और सटी को उटा का आज मैंने ये देखा कि भारत के जिहास में कि इतना बड़ा काम रगता है कि भारत काम नौनिर्माल हो रहा है जो सर्दार पटेल जी के मूलत लगनी चाहिए ठीस सक्तर साल पहले आज बोल लग रही है इससे बढ़ करके अभी बहुत कुछ होना बाकी है और मैं समझता हूं कि हम इनको आजाद करने जा रहे हैं तीन जानमनों के आज मैंने चार-पांच महिने हो गए खेल लहें चैप दो बच्चे हैं तो इसे ही मैं यह चाहता हूं कि लोग इसे ही संभाव संभाव अगर बना कर रखे रहेंगे तो यह सनातन धर्मा है हमारा जिसके मोजी जी बहुत बड़े पुरोधा है और उनको बहुत कुछ उनको जूजना पर रहा है बेरा यह कहना है अंतर समय में कि आने वाले समय में जो जो विक्ति देश और समाज के लिए कुछ काम नहीं किये होगा उसको वहां से हटा लिए आपने किया क्या है आज शाम साधू पूरे वर्ड से कोश्चन कर रहा है कि महात्मा जी आपने किया क्या है आपने कहा लिखा सुना बड़े बड़े बेदान पुरान लेकिन किया क्या है अगर आपने कुछ नहीं किया तो जाइए प्रीड उस समाज के लिए कीजिए और स्याम साधू का जो संदेशा है पूरे विस्व में इस श्याम साधू का संदेशा न किसी को मारो न किसी को काटो और चैन की जिन्दगी जियो कि दिमाग से निकालो तुम फणा जातके हो तुम धमा के जातके हो कोई आदमी अगर भगवान के सामने हमसे एक मिनट बात करके दिखा दे तो मैं मान जाओंगा अगर आज तक कोई भगवान के सामने बात नहीं कर पाया है तो ये दुनिया भ जैसे आज 21 साल को में मैं ये करने जा रहा हूं हमारी बेटी भी पारंगयत हो चुकी है और इसी बेटी के नाम पर मैं बहुत जदी डेकलेर करने जा रहा हूं अंजली मां कंज़ी मां काम किया है सार है टीन पापय अमर्टे राइबरेलियान पता लगा लेओं कितने बेवी बताती है कि हब लोगों को याद नहीं कि कितने गय कुट्टे की शेवा करके मानवटा की जो पराकास्दा हैसरु हो यहीं से सुरू होती है ये बेदान जो भगवान और कफा भागवत से नहीं बहुत बात की बाते हैं जी पहले आप मनों से बन जाओ और हमारी अंजली ने मुझे गर्व है आज अंजली ने हमारा सर सर से मुचा कर दिया है एक यासी साल की उमर में मेरे खांदान में इतनी डंबी उमर तक कोई नहीं जिया और भगवान चाहेंगे तो सर में थोड़ा चोट है ठीक हो जाएंगे वो सकता है भी 10-20 साल और हमको जिन्दा रहना पड़ जाए आवस्ते रहेंगे नाराज तो मैं ऐसी मिसाल छोड़के मरना चाहता हूँ कि पूरी दुनिया में आज एक भारत का नाम सदा उंचा रहें यह नहीं कि मेरा देश महा नहीं आपने कौन सा किया है काम अपने कौन सा किया है काम अरे पूरा विर्षो हमें इसका जवाब दे दो श्री पूरा विर्षो मुझे जवाब दे कौन सा आपने काम पूट हूँ यह हो गया वह अरे मनुष मनुष के लिए किया ना कांधी जी ने बहुत बड़ा काम किया लेकिन केवल मनुस के लिए किया गद्धे और कुट्टे उस्वर के लिए कहीं नहीं किसे नहीं किया अधियर स्याम साधू भले हमारी कोई की मतना आख रहा हो लेकिन आने वाली तारीक ये दुनिया की उचाईयों पर ले जाएगा क्यों मैंने समस्ट मत्ता इस थोड़ा हम ने खीक और फुरा स्टहलेंगे ये बाबा भीया जल्खना के चल नहीं है और जज़ाद ही चल लहा है लेकिन फुरा पहलेगा घूमेगा तो फीक हो ज्याम दूनिया है हाँ पूरी दुनिया को देना चाहते हैं ना हमारा इसने कोई थोटा धर्म है और मेरा कोई बड़ा धर्म है यह सनातन धर्म है